हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस मेरे नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्टूडेंट Engineering Drawing फर्स्ट का question pepar, जो कि स्टूडेंट यह 2022 का question pepar है, जो कि आप यहाँ पे पेपर कोड नंबर देख सकते हैं, जो कि है बीस चौवालीस। उसके बाद स्टूडेंट आप सभी को मैं बता दूं कि जो Engineering Drawing फर्स्ट का question pepar होता है यह साठ नंबर का question pepar होता है, यानी टोटल साठ नंबर के क्वेश्चन आते हैं, उन्हें आपको हल करने होते हैं। और स्टूडेंट आपको पासिंग मार्क्स कम से कम बीस नंबर लाने होते हैं। यदि बीस नंबर से कम मार्क्स आएंगे तो आपका बैक लग जाएगा और आपको दोबारा इस सब्जेक्ट का एग्जाम देना पड़ेगा। और स्टूडेंट इस सब्जेक्ट को हल करने के लिए आपको तीन घंटे का समय दिया जाता है इस question pepar को हल करने के लिए। उसके बाद स्टूडेंट अब हम क्वेश्चन देखते हैं, जो कि यहाँ पे दिया गया सॉल्व एनी फाइव क्वेश्चंस, यानी स्टूडेंट यहाँ पे टोटल आप देख सकते हैं कि टोटल सेवन क्वेश्चन दिए गए हैं यहाँ से लेकर के यहाँ तक। तो आपको क्या करना है स्टूडेंट, टोटल कोई फाइव ही क्वेश्चन हल करने हैं, सॉल्व एनी फाइव क्वेश्चंस, यानी कि इन सात क्वेश्चंस में से आपको सिर्फ पाँच ही क्वेश्चन को क्या करना है, सॉल्व करना है, यानी कि अटेम्प्ट करना है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है, जिसमें कि दो पार्ट दिया गया है, ए और बी। तो पार्ट ए देख सकते हैं क्या दिया गया है, draw different types of lines used in engineering drawing, write it uses, यानी आपको क्या करना है, लाइन को ड्रॉ करना है और इसके यूज लिखने हैं, जो कि यह चार नंबर का है। उसके बाद पार्ट बी देखते हैं, पार्ट बी आप देख सकते हैं क्या दिया गया है, write the following sentences using single stroke vertical capital letter of ten M M height. उसमें आपको क्या लिखना है, टेन एम एम हाइट में क्या लिखना है, drawing is the language of engineers लिखना है। इसको क्या करना है, आपको दस एम एम के हाइट में लिखना है। और यह वाला जो क्वेश्चन है यह भी क्वेश्चन आपका आठ नंबर का है, यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो, जो कि क्वेश्चन नंबर आप दो आप देख सकते हैं क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर दो में भी दो पार्ट दिया गया है, ए करके और बी। क्वेश्चन नंबर दो का जो ए वाला पार्ट है, draw a regular hexagon having forty M M side by general method, यानी आपको क्या करना है, हेक्सागन ड्रॉ करना है, जो कि प्रत्येक साइड उसका चालीस एम एम का होना चाहिए। और स्टूडेंट यह वाला क्वेश्चन छः नंबर का है, जो कि यह भी आपका बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को यदि आप ड्रॉ कर लेते हैं तो आपको छः नंबर आसानी से मिल जाएंगे। उसके बाद जो बी वाला पार्ट है क्या है, write the general rules of dimensioning and explain them in brief, यानी कि डायमेंशनिंग करने का जनरल रूल आपको बताना है और क्या करना है उसे एक्सप्लेन करना है ब्रीफ में, जो कि यह स्टूडेंट छः नंबर का है। यह भी बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, जो कि यह भी छः नंबर का क्वेश्चन है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीसरा में देखते हैं, जो कि ए और बी दो पार्ट दिया गया है, जिसे आप पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि यह वाला भी क्वेश्चन आपका स्टूडेंट, यह जो पहला वाला क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर तीन में यह जो पहला वाला है यह चार नंबर का है, और यह जो दूसरा वाला क्वेश्चन है स्टूडेंट यह क्वेश्चन आपका आठ नंबर का है, जो कि यह क्वेश्चन आपका स्केल से रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया diagonal scale to read metres, यानी कि यह वाला क्वेश्चन स्केल से रिलेटेड क्वेश्चन है जो कि आठ नंबर का है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, तो क्वेश्चन नंबर फोर में ए पार्ट देख सकते हैं क्या है, draw the symbolic representation of first and third angle projection, जो कि यह चार नंबर का है। उसके बाद इसी में जो पार्ट बी है, पार्ट बी में देख सकते हैं draw the projection of point when, यानी दो इसमें दिया गया है, जो कि यह प्रत्येक चार चार नंबर का है, तो टोटल आठ नंबर का यह बी वाला पार्ट है आपका। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँचवा आप देख सकते हैं, इसे पढ़ सकते हैं, जो कि यह आपका बारह नंबर का क्वेश्चन है। यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि यह प्रोजेक्शन का क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया draw its projection of the plane, यानी यह प्रोजेक्शन का कोई क्वेश्चन है जिसे आप पढ़ करके ड्रॉ कर सकते हैं, जो कि यह बारह नंबर का है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर छठा हम देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर छठे में आपको क्या दिया गया है, आप क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं। यह कोई सिलेंडर से रिलेटेड क्वेश्चन है, जो कि इसमें क्या करना है, ड्रा द प्रोजेक्शन, और इसका प्रोजेक्शन एबो डाटा के अकॉर्डिंग क्या करना है, आपको ड्रॉ करना है, जो कि यह बारह नंबर का है स्टूडेंट। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सातवां आप देख सकते हैं, इसमें ए और बी करके दिया गया है, तो जो ए वाला है वह भी छः नंबर का है और जो बी वाला है यह भी छः नंबर का। तो यह वाला बहुत ही आसान, बी वाला बहुत ही आसान क्वेश्चन दिया गया है। क्या दिया गया है, draw the symbols of exhaust fan and bell, यानी दो सिंबल आपको ड्रा करना है जिसके आपके छः नंबर मिल जाएंगे, यानी कि एकदम फ्री में नंबर आपको मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से हमने इंग्लिश वर्जन में इस question pepar को देखा। आइए अब हम हिंदी वर्जन में इस question pepar को देखते हैं। सो स्टूडेंट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह हिंदी वर्जन का question pepar है और इसका पेपर कोड भी आप देख सकते हैं बीस चौवालीस है। तो आइए देखते हैं जो कि पहला क्वेश्चन है, कोई पांच प्रश्न हल कीजिए। इसमें क्या बोला है, सिर्फ आपको कोई पांच ही प्रश्न हल करने हैं। और स्टूडेंट आप देख सकते हैं टोटल आपको यहाँ पे सात क्वेश्चन दिए गए हैं, जो कि देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के क्वेश्चन नंबर सात तक कोई उसमें आपको सिर्फ पांच ही क्वेश्चन को हल करने हैं। तो आइए देखते हैं सबसे पहला वाला क्वेश्चन क्या है। तो सबसे पहला वाला क्वेश्चन देख सकते हैं जो कि अ ब करके दो पार्ट दिया गया है। तो पहला वाला जो ए वाला पार्ट है इसमें आपको चार नंबर का है, आप इसे पढ़ सकते हैं। और जो दूसरा वाला है इसमें आपको लिखना है दस मिलीमीटर ऊंचाई के हाइट में drawing is the language of the engineer, यह भी आठ नंबर का है। यदि आप इसको लिखते हैं तो आठ नंबर यहाँ से आपको मिलेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा आप देख सकते हैं अ और ब करके दो क्वेश्चन दिया गया है। तो देख सकते हैं यह भी छः नंबर का है, अ वाला भी, और जो ब वाला है यह भी आपका छः नंबर का क्वेश्चन है। और इसी प्रकार से आगे देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर तीन जो कि अ ब करके दिया गया है। तो जो अ वाला क्वेश्चन है इसमें आपको पूछा है आर एफ से क्या तात्पर्य है, विभिन्न प्रकार के स्केल कौन से हैं, नाम लिखिए, आपको बताना है, जो कि यह भी चार नंबर का है। बहुत ही आसान क्वेश्चन दिया गया है। और जो ब वाला क्वेश्चन है, ब वाला विकेट स्केल से रिलेटेड एक क्वेश्चन दिया गया है, जिसे आपको क्या करना है, ड्राइंग पर बनाना है, जो कि यह आठ नंबर का क्वेश्चन है। यह भी आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर चौथा आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चौथा क्या दिया गया है, अ ब करके दिया गया है, जो कि अ वाला क्वेश्चन है यह चार नंबर का है, और यह जो ब वाला क्वेश्चन है आप देख सकते हैं, इसे पूरा पढ़ सकते हैं, आठ नंबर का है। और इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर पाँचवा भी आप पढ़ सकते हैं।
जो कि देख सकते हैं यह क्या है, प्रोजेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन है। यहाँ पे लिखा है प्रक्षेप खींचिए यानी प्रोजेक्शन खींचिए। यह क्वेश्चन बारह नंबर का है जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। और क्वेश्चन नंबर छठवां देख सकते हैं, इसमें क्या दिया गया है, जो कि बेलन से रिलेटेड क्वेश्चन है। यह भी क्वेश्चन आपका बारह नंबर का है। इसमें भी आपको क्या करना है, प्रोजेक्शन खींचना है सिलेंडर, किसी सिलेंड्रिकल का इस डाटा के अकॉर्डिंग। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सातवां आप देख सकते हैं, इसमें क्या करना है, यह आपका छः नंबर का है और यह जो ब वाला है यह वाला भी छः नंबर का है। इसमें क्या बोला गया है, एग्जॉस्ट पंखा एवं घंटी के संकेत आरेख बनाइए, जो कि स्टूडेंट यह बहुत ही आसान है। यदि आप इसे कर लेते हैं तो छः नंबर आपको आसानी से मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से स्टूडेंट हमने हिंदी व इंग्लिश वर्जन में question pepar को देखा। सो स्टूडेंट मैं आप सभी को बता दूं कि यह जो question pepar है यह उनतीस मार्च दो हज़ार बाईस का question pepar है। तो यह बहुत ही आसान question pepar है जिसे आप सॉल्व करके अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। सो स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो को नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे।